हाय फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने YouTube channel upscinfo24 में स्वागत है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है PGT नागरिक शास्त्र का भाग 190 है। तो अगर आप TGT, PGT, ltgrade, GIC और KVS एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को टच किए हैं, आप देख रहे हैं, तो शायद आप सीरियस हैं किसी भी एग्जाम के लिए। तो दोस्तों, वीडियो के अंत तक बने रहिए। कंटेंट अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज का पहला नंबर क्वेश्चन, जो एक नंबर से शुरू हो रहा है इस वीडियो का, और आपको व्याख्या भी देखने को मिलेगी। पहला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा सिद्धांत एक तत्ववादी संप्रभुता का विरोधी है? कौन सा सिद्धांत एक तत्ववादी संप्रभुता का विरोधी है? ऑप्शन एक है समाजवाद, ऑप्शन बी है बहुलवाद, ऑप्शन सी है व्यक्तिवाद, ऑप्शन डी है उदारवाद। तो आंसर हो जाएगा दोस्तों बी सही हो जाएगा, बहुलवाद। जो बहुलवाद है वो एक तत्व संप्रभुतावादी जो है उसका क्या है, विरोधी है। एक तत्ववादी जो संप्रभुता है उसका विरोधी बहुलवाद है। अब व्याख्या देखेंगे तो थोड़ा क्लियर हो जाएगा। व्याख्या है फ्रेंड्स, बहुलवाद के प्रमुख समर्थक लास्की, क्रैब, कोल, लिंडसे और बार्कर हैं। इनको आप यहाँ से जरूर याद कर लीजिएगा, कहीं नोट कर लीजिए, ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, ठीक है। बहुलवाद के प्रमुख समर्थकों में नाम है लास्की, क्रैब, कोल, लिंडसे और बार्कर। इनको नोट कर लीजिएगा जरूर। बहुलवादियों का मत है कि प्रभुसत्ता केवल राज्य में नहीं बल्कि कई संस्थाओं में रहती है। समाज में अनेक प्रकार की राजनीतिक, धार्मिक, सांस्कृतिक, सामाजिक और आर्थिक संस्थाएं हैं। इस प्रकार बहुलवाद एक तत्ववादी संप्रभुता का विरोधी है। जो बहुलवाद विचारक हैं वो जो मानते हैं कि जो ये बहुलवाद विचारक का मानना है कि जो प्रभुसत्ता है वह कई संस्थाओं में रहती है, न कि एक संस्थाओं में, ऐसा उनका मानना है। इसीलिए उन्होंने कहा है कि समाज के अनेक प्रकार की राजनीतिक, धार्मिक, सांस्कृतिक, सामाजिक, आर्थिक संस्थाएं हैं जो मिलाकर ही संप्रभुता की रक्षा करती है और संप्रभुता होती है। तो वो बहुलवाद के समर्थक हैं। एक तत्ववादी है जो संप्रभुता के, वो एक तत्व में संप्रभुता को निहित मानते हैं। तो इस तरह वो क्या है, विरोधी है। आगे देखते हैं नंबर टू क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन, कार्य विशेषीकरण का सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? कार्य विशेषीकरण सिद्धांत का प्रतिपादक कौन था ये बताना है। ऑप्शन ए है बेंथम, ऑप्शन बी है कोल, ऑप्शन सी है प्लेटो, ऑप्शन डी है अरस्तु। आंसर हो जाएगा दोस्तों प्लेटो, ठीक है। कार्य विशेषीकरण का सिद्धांत के प्रवर्तक कौन थे? तो वो है प्लेटो। आंसर आपका सी सही है। व्याख्या देखते हैं, प्लेटो ने कार्य विशेषीकरण के सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। कार्य विशेषीकरण सिद्धांत का प्रतिपादक कौन किया है? तो वो है प्लेटो महोदय। प्लेटो ने उसने रिपब्लिक में न्याय विश्लेषण के क्रम में कार्य विशेषीकरण किया है। तो प्लेटो की जो रचना है उसका नाम है रिपब्लिक। ये बार बार पूछा करता है, मिलान करने के लिए पूछेगा तो मिलान करने के लिए याद रखिएगा कि प्लेटो की जो रचना है वो क्या है, रिपब्लिक है। रिपब्लिक में न्याय विश्लेषण के क्रम में कार्य विशेषीकरण किया। प्लेटो ने जो है रिपब्लिक में न्याय विशेषीकरण के क्रम में ही कार्य विशेषीकरण किया है। उनके अनुसार व्यक्ति को अपना कार्य कुशलतापूर्वक करना चाहिए ताकि उसमें दक्षता प्राप्त हो जाए। तो दोस्तों आप भी स्टूडेंट हैं, आप पढ़ रहे हैं तो आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको भी सीरियस होकर करना चाहिए। आपका एक एक मिनट टाइम महत्वपूर्ण है। Kvs का एग्जाम, टीजीटी PGT दोनों संपन्न हो चुके हैं। अब अगली जो बारी है वो यूपी टीजीटी और PGT ही है। तो दोस्तों असिस्टेंट प्रोफेसर का भी होने वाला है, लेकिन कुछ उसमें फन वो है बचा हुआ है। और फिर इसके बाद आपका एमपी का जो भरे होंगे लोग उनका पेपर है। तो आप लोग इसको अच्छे से दीजिए, मन लगा कर दीजिए। आप अपने टाइम को ये मत सोचिए कि PGT का जब रिजल्ट मतलब डेट आएगा तभी करेंगे। डीएसबी जो डीएसएसबी का है उसका भी एग्जाम डेट आने वाले हैं, जो फार्म डाले होंगे लोग, और कुछ नई वैकेंसियाँ भी आने वाली है। तो आप लोग उसके लिए तैयार रहें। अगर आप लोग हैं तो मतलब मेहनत कर कर पढ़ते रहिए, एक ही पढ़ाई हर जगह काम आएगी। अगर आप PGT लेवल के पढ़ रहे हैं तो आप देखेंगे कि वहाँ से क्वेश्चन आपको वहाँ करने को मिल जाता है। तो आप हाई लेवल का पढ़िए, पीसीएस लेवल का पढ़िए, जिसमें कि आप अपने सब्जेक्ट को अच्छे से करिए। और अपने सब्जेक्ट का जो भी किताब है जैसे एनसीईआरटी की बुक, उसको ज़्यादा प्रीफर करिए। छः से लेकर इंटर तक के सभी एनसीईआरटी को आप पढ़ते जाइए। ये मत देखिए कि कोई एग्जाम आपके पास नहीं है। तो इस चीज़ का आप विशेष ध्यान रखें कि आपको पढ़ाई करना है। आपसे रिक्वेस्ट है कि इसको सीरियस लीजिए दोस्तों, कंपटीशन ज़्यादा है। तो आप कोचिंग करते हैं तो सिर्फ कोचिंग जाकर और कोचिंग कर कर चले आएँ तो उससे कंपटीशन नहीं निकलेगा। आप सोचें एक कोई वीडियो देख लेते हैं उससे कंपटीशन निकलेगा तो नहीं निकलेगा जब तक आप किताब नहीं पढ़ेंगे। किताब पढ़िए, वीडियो को देखते रहिए। जब आपको खाली टाइम लगे कि हाँ हम उब गए तब आप वीडियो देखिए, लेकिन आप किताब को ज़्यादा पढ़िए। यही आपसे रिक्वेस्ट है, यही सलाह भी है। आगे चलते हैं, तीसरा नंबर क्वेश्चन, निम्नांकित में से कौन सी विशेषता फांसीवाद में पाई जाती है? निम्नांकित में से कौन सी विशेषता फांसीवाद में पाई जाती है? ऑप्शन ए है प्रजातंत्र का विरोधी, ऑप्शन बी है राज्य को साधन मानता है, ऑप्शन सी है समाजवाद का पोषक, ऑप्शन डी है अंतर्राष्ट्रीय शांति का अग्रदूत। तो फांसीवाद में पाई जाती है कौन सा? तो वो हो जाएगा ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। वो क्या है? प्रजातंत्र का विरोधी है। ये फांसीवाद की विशेषता है, ऑप्शन ए सही है। व्याख्या देख लीजिए।
फांसीवाद प्रजातंत्र का विरोधी है। इसके साथ ही साथ अंतर्राष्ट्रीयवाद एवं समाजवाद का भी विरोधी है तथा राज्य को साध्य मानता है। फांसीवाद क्या है? प्रजातंत्र का विरोधी है। इसके साथ ही वो क्या है? अंतर्राष्ट्रीयतावाद का और इसके बाद समाजवाद का भी विरोधी है और राज्य को साध्य मानता है। साधन न मानकर क्या मानता है? साध्य मानता है। आगे चलते हैं, चौथा नंबर क्वेश्चन है फोर, यह कथन किसका है कि स्वतंत्रता और समानता न तो एक दूसरे के विरोधी हैं और न ही पृथक वे एक आदर्श के दो रूप हैं। ये किसका मानना है? ऑप्शन ए है Plato, Pareto sorry Pareto, option B है मैटलैंड, ऑप्शन सी है हर्बर्ट डीन, ऑप्शन डी है डेविड ह्यूम। तो क्या हो जाएगा आंसर दोस्तों? चार का सी सही हो जाएगा, हर्बर्ट डीन का एक कथन है। तो कथन ए, ए कथन जो है स्वतंत्रता और समानता न तो एक दूसरे के विरोधी हैं और न ही पृथक वे एक आदर्श के दो रूप हैं। तो ये किसका मानना है? तो आंसर है आपका हर्बर्ट डीन। ठीक है, पूरक भी नहीं मानते हैं और ना ही विरोधी मानते हैं। व्याख्या में थोड़ा सा है वही चीज है। स्वतंत्रता और समानता न तो एक दूसरे के विरोधी हैं न ही पृथक वे एक आदर्श के दो रूप हैं। यह कथन हर्बर्ट डीन का है। इसको आप कोटेशन को नोट करते चलिएगा। अगला है फाइव नंबर क्वेश्चन, सदस्य संसद सदस्यों के अतिरिक्त निम्नलिखित में से किसे संसद की कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार है? तो किसको अधिकार है? इसका आंसर आपको मिल गया होगा। तो पांचवा जो पांचवे का आंसर वो आपका बी है, आसान क्वेश्चन था। ठीक है, संसद सदस्यों के अतिरिक्त निम्नांकित में से किसे संसद की कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार है? तो वो है महान्यायवादी, जिसको हम अटॉर्नी जनरल बोलते हैं। दोनों इंग्लिश और हिंदी दोनों याद रखिएगा, कभी-कभी इंग्लिश का ही पूरा लिख देता है हिंदी में भी, तो उसको आप याद रखिएगा दोनों। आगे चलते हैं दोस्तों, व्याख्या देख लेते हैं। संसद के सदस्यों के अतिरिक्त उक्त विकल्पों में केवल महान्यायवादी को संसद की कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार है। भारत का महान्यायवादी मंत्रिमंडल का सदस्य नहीं होता है, फिर भी उसे किसी भी सदन में या उनकी समिति की बैठक में बोलने का अधिकार है, किंतु उसे ये मत देने का अधिकार नहीं है। वह मत नहीं दे सकता है, बस बोल सकता है, जो महान्यायवादी है, जिसे अटॉर्नी जनरल कहते हैं। और जो मतलब स्टेट में काम करता है उसी के प्रकार जो पावर स्टेट में रखता है उसको महाधिवक्ता कहा जाता है, उसको याद रखिएगा। सिक्स नंबर क्वेश्चन देखते हैं। प्रथम भारतीय नागरिक अधिनियम संसद द्वारा कब पारित किया गया? प्रथम भारतीय नागरिकता अधिनियम संसद द्वारा कब पारित किया गया? ऑप्शन ए है उन्नीस सौ चौवन में, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ तिरपन में, ऑप्शन सी है उन्नीस सौ पचपन में, ऑप्शन डी है उन्नीस सौ बावन में। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? सी सही हो जाएगा, उन्नीस सौ पचपन में। व्याख्या देख लीजिए।
प्रथम भारतीय नागरिकता अधिनियम संसद द्वारा 1955 में पारित किया गया था। संसद द्वारा निर्मित नागरिकता अधिनियम 1955 के अधीन भारतीय नागरिक अर्जित की जाती है। भारतीय नागरिकता अर्जित की जाती है। तो भारत की नागरिकता किसके तहत मिलती है? तो अधिनियम जो है 1955 के द्वारा, नागरिक अधिनियम 1955 के द्वारा मिलती है आपको भारत की नागरिकता। आगे चलते हैं दोस्तों, विधिक संप्रभुता और राजनीतिक संप्रभुता में अंतर बताया है। विधिक संप्रभुता और राजनीतिक संप्रभुता में अंतर किसने बताया है? ऑप्शन ए है जॉन लॉक ने, ऑप्शन बी है जॉन ऑस्टिन ने, ऑप्शन सी है ए बी डाइसी ने, ऑप्शन डी है हेरोल्ड जे लास्की ने। तो किसने बताया है दोस्तों? तो आंसर आपका सी के साथ जाता है, ए बी डाइसी ने। ए बी डाइसी ने बताया है कि विधिक संप्रभुता और राजनीतिक संप्रभुता में अंतर है। क्या अंतर है उसके बारे में देख लेते हैं। एक राज्य के अंतर्गत कानून का निर्माण करने और उनका पालन कराने की सर्वोच्च शक्ति जिसके पास होती है उसे वैधानिक संप्रभुता कहा जाता है। वैधानिक संप्रभुता किसे कहा जाता है? एक राज्य के अंतर्गत कानूनों का निर्माण करने और उनका पालन कराने की सर्वोच्च शक्ति जिसके पास होती है उसे वैधानिक संप्रभुता कहते हैं या वैधानिक संप्रभु कहा जाता है। डाइसी के अनुसार जिस संप्रभुता को वकील लोग मानते हैं उसके पीछे एक दूसरा संप्रभुता रहता है। इस संप्रभुता के सामने वैधानिक संप्रभुता को सिर झुकाना ही पड़ता है। आगे चलते हैं दोस्तों, आठवां नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से विचारकों का कौन सा युग्म वैज्ञानिक समाजवाद के संस्थापकों में माना जाता है? तो वैज्ञानिक समाजवाद के संस्थापक कौन है ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है चार्ल्स फूरिये तथा सेंट साइमन, ऑप्शन बी है सिडनी वेब तथा वी एंड्रिस वेब, ऑप्शन सी है मार्क्स तथा एंजल्स, ऑप्शन डी है आर एच टावनी तथा विलियम एवेंस्टीन। तो कौन हो जाएगा दोस्तों आंसर? तो एट का जो आंसर हो जाएगा वो आपका सी सही हो जाएगा, मार्क्स तथा एंजल्स। ठीक है, वैज्ञानिक समाजवाद के जो संस्थापक हैं वो मार्क्स तथा एंजल्स हैं, इसको याद रखिएगा। आगे चलते हैं दोस्तों, व्याख्या देख लीजिए। वैज्ञानिक समाजवाद के संस्थापकों में मार्क्स और एंजल्स प्रमुख हैं। कार्ल मार्क्स के विचारों को मार्क्सवाद, मार्क्सवादी समाजवाद तथा वैज्ञानिक समाजवाद भी कहा गया है। तीन नाम दिया गया है, मार्क्सवाद, मार्क्सवादी समाजवाद अथवा वैज्ञानिक समाजवाद भी कहा गया है, जो क्या है, मार्क्स के विचार है। साम्यवादी घोषणा पत्र की सॉरी साम्यवादी घोषणा पत्र उसकी प्रमुख कृति है। साम्यवादी घोषणा पत्र भी क्या है, कार्ल मार्क्स की कृति है।
रचना है, इसको याद रखिएगा। आगे देखते हैं नाइन नंबर, उदारवाद का मौलिक सिद्धांत है। उदारवाद का मौलिक सिद्धांत क्या है? ऑप्शन ए है व्यक्तिगत स्वतंत्रता, ऑप्शन बी है समानता, सॉरी ऑप्शन बी है सामाजिक न्याय, ऑप्शन सी है समानता, ऑप्शन डी है राष्ट्रवाद। तो आंसर हो जाएगा दोस्तों उदारवाद का मौलिक सिद्धांत क्या है? व्यक्तिगत स्वतंत्रता। उदारवाद का जो मौलिक सिद्धांत है वह व्यक्तिगत स्वतंत्रता में निहित है। व्याख्या देख लीजिए। उदारवाद संपूर्ण मानवीय व्यक्तित्व अथवा तथा व्यक्तियों की आत्मिक समानता में विश्वास करता है। उदारवाद संपूर्ण मानवीय व्यक्तित्व तथा व्यक्तियों की आत्मिक समानता में विश्वास करता है तथा व्यक्तियों की स्वतंत्रता को सबसे ऊंचा स्थान करता है, स्थान देता है। आगे चलते हैं, दस नंबर क्वेश्चन है, स्वतंत्रता वह सब करने और आनंद सॉरी स्वतंत्रता वह सब करने और आनंद लेने की सकारात्मक शक्ति या क्षमता है जो करने या आनंद लेने योग्य है। स्वतंत्रता का यह विचार किसका है? ऑप्शन ए है टी एच ग्रीन का, ऑप्शन बी है आई कांट का, ऑप्शन सी है एच लास्की का, ऑप्शन डी है जे एस मिल का। तो दस का आंसर ए सही हो जाएगा दोस्तों, टी एच ग्रीन का था। ठीक है, स्वतंत्रता वह सब करने और आनंद लेने की सकारात्मक शक्ति या क्षमता है जो करने या आनंद लेने योग्य है। स्वतंत्रता का यह विचार टी एच ग्रीन का था। ऑप्शन ए सही है। व्याख्या देख लीजिए। स्वतंत्रता को परिभाषित करते हुए टी एच ग्रीन ने कहा है कि स्वतंत्रता उन कार्यों को करने तथा उपयोग करने की शक्ति है जो कार्य करने तथा उपभोग करने योग्य है तथा उन्हें स्वतंत्रता को निजी हित सामाजिक हित है माना है, निजी हित सामाजिक हित माना है। तो ये आंसर आपका हो गया। दस नंबर तक क्वेश्चन थे और ये आपके साथ जो है दस नंबर कैसा वीडियो लगा आपके सामने था दस क्वेश्चन, तो कैसा वीडियो लगा? अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों कुछ बीच में थोड़ा सा बोलते हैं तो उसको अन्यथा ना लें। अगर आप देख रहे हैं थोड़ा ये होगा कि हाँ भाई ज़्यादा ये मतलब करते रहते हैं ज़्यादा पढ़ने के लिए, तो ऐसा नहीं है। आप लोग पढ़ते रहिए, समझदार सभी लोग होंगे, तो आप लोग अच्छे से पढ़िए, मन लगाकर पढ़िए। यही बस कहने का मतलब था और कुछ कहने का मतलब है नहीं। तो दोस्तों आप लोग सक्सेस हो, यही हमारी शुभकामनाएं हैं। सभी लोग अच्छे से पढ़ें, अच्छे से आगे बढ़ें, जो चाह रहे हैं ज़िंदगी में वो हासिल हो। तो नमस्कार दोस्तों।